आज स्वामी राम देव ने करोना की दवाई लॉंच करके पुए विर्ष्व को चकित कर दिया जहां स्वामी राम देव जी का दावा है कि उन्होंने करोना की दवाई को निल बना ली है आज उसका विदिवत रूप से लॉंच किया गया लॉंच करने की कुछ ही देर के बाद विरोध होना स्वामीर था क्योंकि भारतिर संस्कति सब्धता से लेकट कुछ ही बात होती है तो उसका विरोध होता ही है पर तो इस बार विरोध किया गया आईश्म अंतरा लेद्वारा वही स्वामीर रामदेव जी ने इसके लॉंच के समय पूर वह जानकारी दे दी जिसे हम आपको दिखारे जा रहे हैं कि किस प्रकार से इसमें शोधकारी हुआ और कहां-कहां उने ट्रायल किया अब बात रुकती है कुछ में शेश पत्रकार से मुखता आ रहा कुछ तो इसको लिखने के रामदेव की दवा से करुमा का अंत करुमा के इलाज में करो में कितनी कारगर सिद्ध होगी कुछ विशेश विचारधारा के पत्रकार जो कहीं न कहीं पोशित होते हैं कहीं से वह लिख देते हैं राम देव बोले बनाली दवा सरकार ने निकाली हवा अब यह वह परत्रकार हैं जो सवैली भारती संसकर्टी सब्विति का फुरूद करते आए हैं और कुछ ऐसे भी परत्रकार थे जिनों ने गोलमाल करते हैं लिखा सरकार की बंजूरी के बिना लॉंच कर दी करूनिल दव और कुछ ने लिखा कि अब होगा कुरूना का अंत कहीं न कहीं जब कुछ रिशिचद्धियों से बात की उन सब ने बोला कि हाँ जो राम देर में दवाई बनाए हैं उसमें कहीं न कहीं ऐसे घटक हैं जो इम्मिनिटी सिस्टम को स्टाम करते हैं तो चलिए हम आपको कोरोना की दवाई कोरोनिल और स्वासारी को हम लौंच करने जा रहे हैं इसके उपर हमने दो ट्राइल किए एक क्लिनिकल कंट्रोल स्टडी जो की जो है दिल्ली से लेकर के एमदाबाद से लेकर के मिरट से लेकर के देश के कई सहरों में की गई clinical control study clinical case study के अंदर हमने 280 रोगियों को समिलित किया और वहा clinical case study का result भी अपने आप में अप्रतिम था उसमें भी 100% patients की recovery हुई एक भी death नहीं हुई और symptomatic treatment से लेकर के systemic treatment से लेकर के मने corona और corona की जो complications से उन सब को एक साथ हम control कर पाए और इस clinical case study के बाद में दूसरा क्रम था हमारा जो medical science में सबसे अहम भूमिका रखता है वह होता है clinical control trial और उसके लिए पतंदरी research center और national institute of medical science नीम्स जैपुर के हमारे आदले डौक्टर तोमर जी यहां पर है पियार आई और नीम्स के सयुक्त प्रियास से यह संभव हो पाया कि सो लोगों के उपर यह clinical control study की गई इसका detailing डौक्टर तोमर जी अभी मेरे बाद प्रस्तुत करेंगे फिचानवे रोगियों नो उसमें भाग लिया सबसे बड़ी बात ये थी तीन दिन के अंदर 69% रोगी उसमें रिकवर होगे अर्थात positive से negative होगे यहां इतिहास की बहुत बड़ी घटना है within 3 days 69% patients का रिकवर हो जाना उनका positive से negative आ जाना यहां सायद हो सकता है अभी भी कुछ लोगों को ये बात डाइजस्ट नहीं हो रही होगे कि ये कैसे हो सकता है कि 3 दिन के अंदर 69% रोगी negative हो जाए और 7 दिन के अंदर 100% रोगी negative होगे ये बहुत बड़ी बात तो सौक्षियों यह है आपने सुना और दिखा बाबारामदेव जी किस परकार से इस दवाई का उन्होंने clinical trial कराया उसके विशे में बताया और सौक्षियों रामदेव जी का दावा है कि उन्होंने अपने सारी डिटेल केंदर को सम्मिट भी की है तो अब यह देखना है तेंदे सरकार इस दवा को उन्हें मार्किट में बेचन देती है या नहीं परम तो एक बात सुर सच है जो जो चड़ी भूटियों का इसमें प्रयोग किया गया है हमारे छोटे आरवीद का दवाईयों का काम करने वाले उसका प्रयोग करके इसका आश्य ही दवाई के रूप में लोगों को देना सुरू कर देंगे एक सकारत मक पहल है सब जानते थे भारती जड़ी बूटियों में रहस्य है आज कहीं न कहीं वह प्रविश्व को सामने दिखता नजर आ रहा है जरोध होना सुवाविक है प्रंतु कपतर